हेलो स्टूडेंट्स, आज हम BA पार्ट थर्ड का फर्स्ट पेपर बेंथम को ही कंटिन्यू करेंगे। पिछली क्लास में हमने बेंथम के उपयोगितावादी सिद्धांत का एक प्रारूप देखा। उपयोगितावादी सिद्धांत के जो का जो मूलभूत जो आधार है कि राज्य के लिए उस राज्य अधिकतम व्यक्तियों का अधिकतम सुख कैसे निर्धारित करता है। तो बेंथम का जो ये उपयोगितावादी सिद्धांत है उसमें नैतिक और भावनात्मक पक्ष पर कहीं ना कहीं आधारित है। पर बेंथम का जो उपयोगितावाद है उसमें एक ऐसी विचारधारा है जिस जो राज्य के एक यथार्थवादी स्वरूप को प्रस्तुत करती है और जिसमें सामाजिक व्यवस्था और राज्य की उपयोगिता का विश्लेषण बेंथम इस सिद्धांत के आधार पर करता है। तो बेंथम ने माना कि जो उपयोगितावादी सिद्धांत है वो सुख पर आधारित है, यानी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा मानव को, व्यक्तियों को राज्य में सुख प्रदान करना चाहता है और दुख कम करना चाहता है या ख़त्म करना चाहता है। क्योंकि जैसे हम माने कि मनुष्य में बहुत सारी प्रवृत्तियाँ ऐसी होती हैं कि जिनमें निरंतर वो संघर्षरत रहता है, है ना। सभी प्र, उसकी प्रवृत्तियों के आधार पर वो निरंतर संघर्षरत रहता है और उस संघर्ष में वो सुख और खुशी को ढूँढने की प्रयास करता है, ढूँढने का प्रयास करता है और वो दुख से अपने आप को कैसे बचा सकता है, दुख अपने से कैसे दूर कर सकता है, इन सब के प्रयास में वो लगा रहता है। और उसी उसी आधार पर जब व्यक्ति कार्य करता है तो अच्छाई और बुराई की जो कसौटी वो बताता है, जो एक मेजर करता है, उसका मानना है कि वो सुखी है अंत में, है ना। तो इस आधार पर बेंथम का जो उपयोगितावादी सिद्धांत है वो प्रकृति के साथ जुड़ा हुआ है। फिर राज्य का जो कार्य है वो अधिकतम व्यक्तियों को अधिकतम सुख प्रदान करना है, इस तभी राज्य की जो उपयोगिता है वो सिद्ध होती है। इसलिए बेंथम जो है सार्वलौकिक सुखवाद की बात करता है, है ना। और ये एक इस पर ये एक नैतिक सिद्धांत है, यूनिवर्सल हीडोनिज्म, है ना, जिसे वो अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम हित की अवधारणा के रूप में स्वीकार करता है।
और इसे एक राजनीतिक सिद्धांत का रूप देता है ना। तो उपयोगितावादी के अनुसार राज्य एक जो है क्या है, कल्याणकारी संस्था है, क्योंकि राज्य का अस्तित्व उसकी उपयोगिता पर टिका हुआ है कि उसका काम ही यही है कि वो अधिकतम व्यक्तियों को अधिकतम सुख जो है वो प्रोवाइड करे, है ना। तो इस आधार पर तो फिर फिर बेंथम कहता है कि जो राज्य और समाज है है ना, वो आदर्शवादियों के विपरीत जो है उपयोगितावादियों के अनुसार राज्य समाज से एक भिन्न संस्था है है ना। क्योंकि हम हम जानते हैं कि जो समाज का जो क्षेत्र है वो राज्य से कहीं ज़्यादा व्यापक है है ना। राज्य विस्तृत संस्था है, राज्य एक सर्वोच्च संस्था है, राज्य एक सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए एक आवश्यक संस्था है। तो इसलिए राज्य का व्यक्ति के जीवन में अनावश्यक रूप से हस्तक्षेप नहीं कर सकता है। इसलिए उपयोगितावादी सिद्धांत को स्थापित करने के लिए राज्य और समाज में बेंथम अंतर करता है। फिर राज्य अपने आप में कोई लक्ष्य नहीं है बल्कि एक साधन है, है ना। एंड एंड्स नहीं है, वो एक साध्य नहीं है, साधन है। अगर वो उपयोगिता राज्य के लोगों के लिए उस राज्य की नहीं है तो फिर कुछ और, फिर कुछ अलग होना चाहिए। इसलिए व्यक्ति साध्य है और राज्य साधन है, ठीक है। इस आधार पर वो अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम हित की बात करता है और राज्य का लक्ष्य भी यही होना चाहिए। फिर बेंथम का जो उपयोगितावादी सिद्धांत है वो यथार्थवाद पर आधारित है। उन्नीसवीं शताब्दी में ये एक यथार्थवादी आंदोलन के रूप में, सुधार के रूप में इस उपयोगितावादी सिद्धांत को वो स्थापित करता है। और इसलिए बेंथम का मानना है कि उपयोगितावादी सिद्धांत जो है वो कहीं ना कहीं सामाजिक परिवेश में बहुत सारा परिवर्तन करने में सक्षम है। उपयोगितावादी सिद्धांत एक सामाजिक सुधार के रूप में, एक एपरेटस के रूप में आवश्यक है, क्योंकि जो इंग्लैंड की जो तत्कालिक परिस्थितियाँ थीं वहाँ की, जैसे मैंने पिछली क्लास में बताया था कि वहाँ की जो न्याय व्यवस्था, वहाँ की दंड और कानून व्यवस्थाएँ, है ना, वहाँ की वहाँ आर्थिक सुधार, सामाजिक परिवेश, सामाजिक व्यवस्था, राजनैतिक सुधार, राजनैतिक भ्रष्टाचार, प्रशासनिक भ्रष्टाचार, इन सबको दूर कैसे किया जा सकता है और समाज में तीव्र गति से सुधार कैसे लाया जा सकता है, इसके लिए बेंथम ने एक ऐसे समाज सुधारक, एक ऐसे सुधारक उपयोगितावादी यंत्र को राज्य में स्थापित करने की बात कही। इसलिए बेंथम का जो उपयोगितावाद है वो संवैधानिक विकास में, प्रगति में विश्वास रखता है। और ये एक एक उपयोगितावाद एक प्रगतिशील विचारधारा है, क्योंकि इसी आधार पर वह, वो सामाजिक और आर्थिक व्यवस्था में सुधार करने की बात करता है। फिर प्रजातंत्र में, क्योंकि जन कल्याण के लिए ये उपयोगितावादी सिद्धांत है, इसलिए प्रजातंत्र में उसका विश्वास है, ठीक है ना। फिर बेंथम का उपयोगितावादी जो सिद्धांत है वो राज्य की अपेक्षा शासन का सिद्धांत अधिक है कि राज्य राज्य का यह है कि राज्य का विकास कैसे हुआ, राज्य का स्वरूप क्या है, क्या होना चाहिए, इन सब की बात नहीं करता है। वो केवल व्यवहारिक रूप से केवल और केवल उपयोगितावाद पर बात करता है कि राज्य की उपयोगिता राज्य के नागरिकों के लिए कितनी है, वो उनको अधिकतम सुख कैसे प्रदान कर सकता है, केवल और केवल इस पर आधारित है। इसलिए वो शासन की प्रक्रियाओं पर विश्वास करता है। फिर क्योंकि ये एक प्रगतिशील विचार है, इसलिए उपयोगितावादी सिद्धांत जो है वो समय और परिस्थितियों के अनुसार बदलता रहता है। इंग्लैंड में जो के संविधान की में जो क्रमिक विकास हुआ है, समय समय पर आवश्यकता अनुसार जो परिवर्तन होते रहे, उसके आधार पर बेंथम इस उपयोगितावादी सिद्धांत को स्वीकार करता है। अब कुछ कमियाँ जो बेंथम के उपयोगितावादी सिद्धांत में हैं, क्योंकि बेंथम का उपयोगितावादी एक मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण पर आधारित है, जहाँ राज्य एक साधन है और व्यक्ति साध्य है है ना। तो वो कहीं ना कहीं कार्यों के विश्लेषण के लिए, कार्यों के अवलोकन के लिए, उसके मापदंड के लिए वो केवल एक व्यवहारिक पक्ष प्रस्तुत करता है या व्यवहारिक मापदंड प्रदान करता है। लेकिन उपयोगितावादी सिद्धांत के आधार पर सुख और दुख को कैसे अलग-अलग किया जा सकता है या उनको कैसे मापा जा सकता है, या इस मनोवैज्ञानिक दृष्टिकोण के इस उपयोगितावाद के आधार पर नैतिकता को कैसे स्थापित किया जा सकता है, क्योंकि जब व्यक्ति अपने सुख के लिए काम करेगा तो वो कहीं ना कहीं स्वार्थी भी हो जाएगा, कहीं ना कहीं उसका स्वभाव अपने लिए हो जाएगा। तो वो मानव स्वभाव का ये जो एकमात्र केवल कि व्यक्ति केवल सुख पर आधारित काम करना चाहिए, उसमें और दूसरी चीज़ें भी होती हैं, उसमें दया भी होता है, क्षमा भी होता है, प्रेम भी होता है। कई बार उस उसे कोई बहुत अधिक सुख की प्राप्त नहीं प्राप्ति नहीं होती है, लेकिन सामने वाले को उसके कार्य से सुख की प्राप्ति होती है, तो वो भी एक प्रकार का सुख है। तो इन सब चीज़ों को मनुष्य एक बौद्धिक प्राणी है, उसमें विवेक का तत्व है और वो सुख और दुख के अनुमान और उसके परिणामों में ही उलझा रहे तो ऐसा नहीं हो सकता है। जब देशभक्ति की भावना जब जहाँ आती है तो हम कहेंगे ना उसको अगर त्याग और बलिदान वो सुख की अनुभूति देते हैं तो वहाँ अगर उसको कुछ नहीं मिला, लेकिन देश के प्रति उसका उसका प्रेम और देश के प्रति उसका, उसकी निष्ठा अगर जो ऊपर होती है तो वो भी एक उपयोगिता है उसकी, है ना? तो इसलिए ये कहीं ना कहीं बेंथम का जो दर्शन है वो केवल भौतिकतावादी दर्शन है और इसको कहीं ना कहीं पिग फिलॉसफी का भी कुछ आलोचकों ने इसको पिग फिलॉसफी का नाम भी दिया है। फिर अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम जो सुख है उसको मापना, माप लिया जाए, उसको, उसका कोई मापदंड हो और उसके आधार पर उपयोगितावादी, उपयोगितावाद जो है वो के इस मापक यंत्र के आधार पर राज्य के कार्यों का विश्लेषण या उसका मूल्यांकन कर लिया जाए, ये पूरी तरह से सही नहीं है है ना? तो हित या प्रसन्नता, ये जो ऐसे शब्द हैं, ऐसे है ना, सुख, दुख, अच्छा, बुरा, हित, अहित, इस तरह के जो शब्द हैं शब्द हैं, और फिर कई काम में, कार्य करने में, जैसे वो कह रहा है कि गुणात्मक भेद होता ही नहीं है, उसकी क्वालिटी में कोई अंतर नहीं है है ना? एक साहित्य पढ़ना भी उतना ही क्वालिटी आपको गुण गुण दे रहा है और एक गेम खेलना भी आपको उतना ही गुण प्रदान करना, कर रहा है, तो दोनों में अंतर है, ठीक है। खाली टाइम में हम कुछ काम कर रहे हैं वो अंतर है, लेकिन अगर हम कुछ पढ़ रहे हैं, कुछ पढ़ाई कर रहे हैं, वो खाली टाइम से कहीं अलग है। तो दोनों की क्वालिटी, दोनों की क्वांटिटी एक है, ऐसा बेंथम का मानना है, जबकि दोनों की क्वांटिटी और क्वालिटी अलग-अलग हैं। तो इस तरह से हम उसको माप नहीं सकते हैं। फिर उपयोगितावादी सिद्धांत इस आधार पर एक बहुत कोई उच्च कोटि का कोई बहुत ऐसा कोई सिद्धांत नहीं है जो राज्य में किसी न किसी रूप में यथार्थवाद और उस व्यवहारवाद को कहीं ना कहीं स्थापित कर सके। तो ये एक ऐसा, एक ऐसे प्रकार का कोई इसको आलोचकों ने माना है कि ये कोई निम्न कोटि का ही भौतिकवादी सिद्धांत है। फिर <clears throat> उपयोगितावाद जो है वो समाज को एक एक समाज का एक ऐसा रूप प्रस्तुत करता है जो जहाँ पर प्रत्येक व्यक्ति जो है सुख प्राप्त करने के लिए प्रयासरत है, है ना। तो सुख प्राप्त करने के लिए, और इस प्रकार जो जो उपयोगितावादी समाज है समाज और राज्य को, है ना, एक संगठित रूप में कैसे देखा जा सकता है, आदर्श रूप में कैसे दे, देखा जा सकता है। तो वो एक प्रकार से क्या है कि भीड़ में इस उपयोगितावादी सिद्धांत को वो स्थापित करने का प्रयास करता है। तो मैक्सी ने इस संदर्भ में लिखा है, बेंथम वैयक्तिक और सामाजिक उपयोगिता के बीच की खाई को पार करने में असमर्थ रहा है। फिर इसको उसने एक यूनिवर्सल थ्योरी के रूप में इस इस उपयोगितावादी सिद्धांत का का विश्लेषण और अवलोकन किया है। तो ये कहीं ना कहीं विश्ववादी सिद्धांत के को स्थापित करने में भी ये एक प्रकार का विरोधाभास प्रस्तुत करता है। जैसे सुख या प्रसन्नता, है ना, इसको व्यक्ति खुद से ही अनुभव कर सकता है, लेकिन उपयोगितावादी सिद्धांत के आधार पर इस, इसमें इस, ये चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं ऐसी भी हैं जो दिखाई नहीं देती हैं, व्यक्ति को प्रत्यक्षतः दिखाई नहीं देती हैं। तो इसलिए उपयोगितावादी सिद्धांत या उपयोगितावाद राज्य और सरकार को एक ही समझता है, जबकि ये दोनों अलग-अलग हैं। <clears throat> फिर स्वतंत्रता और समानता को भी कहीं ना कहीं बेंथम ने उपयोगितावादी सिद्धांत में कोई महत्व नहीं दिया है, उचित महत्व नहीं दिया। <clears throat> क्योंकि जैसे उसके अनुसार जो कानून के प्रमुख जो लक्ष्य है स्वतंत्रता या समानता नहीं है, बल्कि सुरक्षा है। स्वतंत्रता और समानता को वो सुरक्षा के अधीन बना देता है। तो बेंथम के द्वारा जो ये इस तरह की जो चीज़ें हैं ये कहीं ना कहीं राज्य में हिंसा उत्पन्न करती हैं, समाज में हिंसा उत्पन्न करती हैं। तो ये वर्तमान में इस प्रकार के सिद्धांत स्वीकारे नहीं जा सकते हैं। और कहीं ना कहीं उपयोगितावादी सिद्धांत अधिकतम व्यक्तियों के अधिकतम हित की बात करता है, प्रत्येक व्यक्ति के आनंद की बात नहीं करता है, बल्कि बहुसंख्यक के आनंद की बात करता है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं अल्पसंख्यक वर्ग जो है उसके हित जो हैं वो कहीं ना कहीं छूट जाते हैं। तो ये बेंथम का जो एक उपयोगितावादी सिद्धांत है वो कहीं ना कहीं शब्दों के जाल, जैसे हम देखते हैं ना डिक्शनरी में एक ही शब्द के बहुत सारे अर्थ होते हैं, कई सारे अर्थ होते हैं, पर्यायवाची अर्थ होते हैं, मगर कहीं ना कहीं वो पर्यायवाची ना होकर वो विपरीत अर्थ भी उसके निकलने शुरू हो जाते हैं। तो इसलिए बेंथम ने अपने उन्नीसवीं शताब्दी में इंग्लैंड की जो सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक व्यवस्था में जो एक सुधार और परिवर्तन की बात की है, उसके लिए ये एक उपयोगितावादी सिद्धांत को स्वीकार किया, उसको स्थापित किया। लेकिन फिर भी बेंथम का ये एक मनोवैज्ञानिक सिद्धांत उपयोगितावाद के रूप में जो स्थापित हुआ, ये एक प्रकार से बहुत ही महत्वपूर्ण था, क्योंकि एक प्रकार का एक मापदंड है ना, नैतिकता, राजनीति है ना, उसके उसके उसको लेकर के कुछ तर्क और उसके कुतर्क, उसके परिणाम क्या हो सकते हैं प्राकृतिक अधिकारों के आधार पर। जैसे सत्रहवीं शताब्दी में हमने हॉब्स लॉक रूसो को पढ़ा, हॉब्स के इनके सामाजिक समझौता सिद्धांत को पढ़ा, प्राकृतिक अवधारणा अवधारणाओं को, प्राकृतिक अधिकारों की अवधारणाओं को पढ़ा, उसके आधार पर जो उपयोगितावादी सिद्धांत की जो विचारधारा है उसने राजनीतिक व्यवस्थाओं में बहुत सारे सुधार के कुछ नए आयाम प्रस्तुत किए। Thank you.